नमस्कार मैं हूँ नीलू और क्या इरान एटम बंब बना चुका है? क्या इसका परीक्षण इरान करने वाला है? और किस तरह से अगर ये एटम बंब तयार हो जाता है तो क्या इसके परिणाम आगे दूरगामी देखने को मिल सकते हैं? मैंक कहा जा रहा है कि इरान ने एटम बंब बना लिया है इस तरह के खबरे आ रही है और बहुत जल्द इसका परिष्ण करने वाला है अब ऐसे में सवाल उड़ता है कि अगर ऐसा हो जाता है तो फिर इसके क्या परिणाम होगे? इरान के नुकलियर प्रोग्राम को लेकि यह बहुत बड़ी खबर है जिसका जिकर आप कर रही है एक रिपोर्ट उनाइटे निशन्स को सौपी है और साथ ही मुसाद और C.I.A. की तरफ से भी इस तरह की जानकारिया मिल रही है इस आई एक रिपोर्ट में बताया गया है क इरान के पास पिछले कुछ मेहनों में इरान ने अपने अपने नुकलियर प्रोग्राम को तीजी से आगे बढ़ाया है और करीब 164 kg यूरेनियम जो है जो की एंरिज़ फॉर्म में है यह अब इरान के पास है अचा निलू मैं यह बता दूँ आपको कि एक्सपर्स जैसा क इरान शोले के एक एक पास यूरे आपको कि इस ओर स्टैट कर सकता है और यह भी कहा जा रहा है कि इरान किसी एक बड़ा इस्रेल पर लाद करें उसके पहले खुद एक नुकलियर प्रिक्षन कर लेए इज़िए अगर इरान अगर नुकलियर टेस्ट करता है तो उसके यहां का इस लेवल का वार है यह एक अलग इसका इस्तर होता है लेकिन अगर एक बार एरान नुकलियर अपरिक्शन कर लेता है उसके बाद जो है वो इस इलाके का पूरा समीकरन जो है वो पूरी तेजी से बदल जाएगा तो फिलहाल IEA के तरफ से जो रिपोर्ट दी गई ह इसमें जो इरान के यूरेनियम को लेके जो रिपोर्ट से इसके मुताबिक ये कहा जा रहा है अचा ये मुसाद की तरफ से भी जानकारियां आई है इस तरह से कि एक तुर्गोजाबाद इलाका है और एक बर्मन इलाका है ये दो बेसिस हैं जहां पे इरान ने अपना जो इसके नुकलियर प्रोग्राम है और खासकर यूरेनियम को परिश्क्रत करने से जुड़ा जो प्रोग्राम है इसको जो है वो तेजी से आगे बढ़ा रहा है तो देखे अगर ये बात सही है इरान अगर नुकलियर खुद को गोशित करता है राष्टे नुकलियर बालिस्टिक मिजाइल्स भी जो है ठीक ठाक इस तर्की है, माना जाता है कि करीब 2000 किलोमेटर की मिजाइल चाहिए इरान को अगर वो तेल अवीव को निशाना बनाना चाहता है तो इस तरह की मिजाइल्स जो हम पिछले एक वीडियो में जिकर किया था कि खुर्रम शेहर जो मिजाइल है उसकी रेंज करीब 2000 किलोमेटर है मिजाइल्स है कि यह अभ आग बड़ा मिजाइल्स कि एक पूरे इलाके में एक बड़ा एटम-उध कि तरफ मामला आगे बड़ सकता है और अमेरिका ने भी इसको counter करने के लिए अपने strategy बना रखी है कि अगर कभी ऐसी सम्भावना बनती है कि कोई बड़ा war छिड़ता है और उसमें कहीं ऐसी सम्भावना बन रही है कि कोई nuclear attack हो सकता है तो इसके लिए बताया जाता है कि अमेरिका का जो Diego Garcia base है जहां पे इनकी military औ आपे बड़ी संख्या में है और ऐसा कहा जाता है कि अमेरिका ने इरान को काउंटर करने के लिए अपने B2 बॉम्बस तैयार रखे हैं ये प्लेंस जो होते हैं ये काफी लॉंग डिस्टेंस ट्रेवल कर लेते हैं और ये नुकलियर अटैक के बॉम्बस अटैक करने में भी म अर्माणू बम का कहा जा रहा है कि अगर सफल परिक्षन हो जाता है तो इस्तिती खराब हो सकती है खासतों फ़र उस पूरे इलाके में एरान और उसके आसपास के शित्रों में लेकिन इसे में इसराइल की तरफ से क्या कदम उठाय जा रहा है देखे जो आप खेरिये नेतन याहू ने ऐसा बताया जाता है कि इसरेल के पीम ने जो है नेतन याहू ने एक बड़ी बैठक बुलाई थी जिस बैठक में इस बारे में शर्चा की गई कि अगर आगे युद्ध की स्तिती बनती है और अगर हालात खराब होते हैं और अगर किसी तरह का कोई nuclear attack होता है या किसी तरह का बड़ा chemical attack होता है दोनों को लेके इसरेल में काफी वो है तो उस समय हालात से कैसे निपटना है तो बताया जाता है कि नेतनियाहू ने अपने मंतरियों के साथ और experts के साथ एक बड़ी बैठक की है कि जो खावने ही है इरान के सुप्रीम लीडर जो है इन्होंने भी अपने आर्मी के बड़े कमांडर्स के साथ एक बैठक की है और उसमें भी इरान की परमाडू नीती को लेकर बड़े विस्तार से चर्चा की गई तो देखिए कुल मिला के जो है चाहे इरान हो चाहे इसरेल हो दोनों इस नुकलियर आसपेक्ट को लेके दोनों बड़े गंबीर हैं और आगे इसका क्या रूख होगा यह इस पे नजर रखना होगा अब देखिए एक बात और है कि जो मुहमद नईनी है इनका पहले भी जिक्र किया था जो इरान की सेना है IRGC इसके जो प्रवक्ता है उन्होंने हाल में बयान दिया था कि भले इरान को हमला करने में देर हो रही है लेकिन हमला जब भी होगा बहत सटीक होगा तो देखिए यह जो कुछ बयान ऐसे हैं जो बहत चंता करने वाले हैं जब इरान अगर कहता है तुफान से पहले की शांती रिखा है बिल्कुल तुफान से पहले की शांती टाइफ है और उसी तरह देखिए कि इरान की जो सेना के अध्यक्ष है महमत बागेरी इन्होंने भी इनका भी हाल में एक बयान आया है कि इरान जो है वो हनिया की मौत का बदला तो जरूर लेके रहेगा तो देखिए ये पिछले कुछ समय में जिस तरह के बयान बाजी हो रही है ये ये बता रही है कि भले हो सकता है कि अभी इरान और इसरेल का सीधा युद्ध ना हो लेकिन आने वाले समय में ये जो आप कह रही है कि ये तुफान के पहले की शांती है तो हो सकता है वाकई आने वाले दिनों में अगर इरान इसरेल पे हमला करता है तो ये बहुत बड़ा warfare का रूप रे सकता है के लिए वो उसी तरह से रहता है या फिर बीच में कहीं से हमले हो सकते है क्योंकि इस चीज़ की तद्दीक बिल्कुल नहीं की जा सकती है कि तीन दिनों के युद्ध विरा में क्या बिल्कुल वहां पर शान्ती रहेगी और क्या ये सीज़ फायर की तरफ आगे बढ़ा काई सारे सवाल और भी है आपको ये वीडियो कैसा लगा जरूर हमें लिखकर बताए और हमारे साथ आप लगातार जुड़े रहे